सुप्रीम कोट के वरिष्ट वकील महेश जेट मलानी ने अदानी समूपर रिश्वत खोरी के तमाम आरोपों को बगयर समूतों के और बे बुनियाद बताया है महेश जेट मलानी ने का है कि अदानी समूपर ऐसे आरोप लगाकर भारत खिलाफ साज़िश की जा रही है ये पूरी तरह से राजनितिक मामला है जिस नियाय विभाग ने अदानी समूप पर आरोप लगाए हैं उसे अमेरिका के नव निर्वाचित राष्ट्रपती डोनल्ड च्रम्प भी सवाल खड़े कर चुके हैं आपको बता दे राजनितिक अंसद और वरिष्ट अदिवक्ता पहेश जेत मलानी ने कहा है कि अमारिकी नियाय विभाग बहुत ही चल्दबाजी में काम कर रहा है इसके समय पर गौर किया जाना चाहिए जहां तक सवाल है अमेरिकी अदालत का अभियोग भी भारत में किसी भ रिश्वत खोरी के बारे में बात नहीं करता है ये केवल ये कहता है कि भारत में विदेशी भ्रस्चाचार निवारण अधीनियम का कोई उलंगन नहीं हुआ है भारती अधिकारियों को रिश्वत देने की कोई मंशा एक साजिश एक योजना थी लेकर इसका कोई सबूत न इसन निवार इसन था विदो ऐवद देनियु उबρχ कोई मन्नी का का सच।र्च भारत मौत टामि अधीनियम कोई सबकल इस κ wenn दीकार अधीनियम कोई स्टनीक्न ओंध दिश्वत उन्या आधीन अधीनियम कोई त्युद्स dettoट जसके वैधीनियम कोई इस और झालियू आह आं there is no violation of the foreign corruption prevention act in India neither the Adanis nor even Adani Greens which is the bond holder which is the bond issuer none of them have been cited as giving any bribes in India